आपके अकाउंट में एक लाख रुपए पड़े हैं और सामने सैटरडे और संडे भी आ रहा है। सैटरडे और संडे को आपको पैसों का कोई काम नहीं है, आपके अकाउंट में सिर्फ वो पड़े रहने वाले हैं। लेकिन मैं एक ऐसा तरीका बताता हूँ आपको जहाँ पर आप पैसा पार्क कर दोगे तो मात्र दो दिन के अंदर ही आपको थोड़ा बहुत, बहुत छोटा सा अमाउंट मिलेगा, लेकिन फिर भी आपको कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिलेगा। ये मेथड को बहुत सारे करोड़पति लोग जो एच एन आईज है वो यूज़ करते हैं, कंपनी के मालिक होते हैं वो भी इस मेथड को यूज़ करते हैं। और जिस दिन को पैसों की ज़रूरत नहीं होती है वो दिन को वो पैसों को पार्क कर देते हैं और जब पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो पैसों को रिडीम कर देते हैं। तो ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर भी वो कुछ ना कुछ अमाउंट लेकर ही निकलते हैं। ये बहुत ही कम रिस्की फंड्स है, यहाँ पर आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और ठीक-ठाक पैसा निकाल सकते हो। तो कहीं पर भी आपके बैंक के अकाउंट के अंदर पड़े रहने से अच्छा है कि आप Mutual fund के अंदर एक डेट फंड आता है वहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट कर दो, तो आपको दो दिन या फिर आपको जो भी लंबा पीरियड आपको सही लगे वहाँ तक आप इन्वेस्टमेंट करके रख सकते हो और ठीक-ठाक आपको रिटर्न भी मिल जाएगा। तो ये जो फंड्स है इनका नाम है शॉर्ट ड्यूरेशन डेट फंड। आप अपने पैसों को वहाँ पर पार्क कर सकते हो और जो भी छोटा मोटा रिटर्न मिलेगा वो आप वहाँ से रिडीम कर सकते हो। फिर आप ये भी पूछोगे कि रवि भाई इसके अंदर तो एग्जिट लोड भी लगता होगा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। शॉर्ट ड्यूरेशन डेट फंड के अंदर कोई भी तरीके का एग्जिट लोड नहीं लगता है। ये फंड बनाया ही इसीलिए गया है ताकि आप शॉर्ट टर्म के लिए अपने पैसों को वहाँ पर रख सको। जैसे कि कोई पंद्रह दिन के लिए रखना चाहता है, कोई महीने के लिए रखना चाहता है, कोई दो महीने के लिए रखना चाहता है। कोई भी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपको अगर पैसों की ज़रूरत नहीं है, आपके अकाउंट के अंदर पड़ा है पैसा, वहाँ पर से आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलने वाला है, उससे बेटर है कि आप वहाँ पर शॉर्ट ड्यूरेशन डेट फंड के अंदर रख दो। तो ये जो फंड्स है इसको बोलते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन डेट फंड। ऐसे पांच डेट फंड्स जो है जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, और अगर आपको सही लगे तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं शॉर्ट टाइम के लिए। तो ये कौन से कौन से फंड्स है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। अभी ये जितने भी short term investment के लिए मैं फंड बताने वाला हूँ उन सब के इन्वेस्टमेंट लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएंगे फंड के साथ में। आपको जो भी फंड सही लगे आप वहाँ से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो। तो सबसे पहला हमारा जो फंड है वो है UTI short duration fund. इस फंड ने एक साल के अंदर 7.58% का रिटर्न दिया है। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर बहुत ही कम है, 0.37% का। एग्जिट लोड नील है, जैसी हमारा रिक्वायरमेंट रहती है कि एग्जिट लोड नील होना चाहिए तो वही है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लमसम मोड में आप 500 से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, और साथ में अगर आपको अपनी एसआईपी स्टार्ट करनी है तो मात्र 500 रुपीज़ पर मंथ से आप अपनी एसआईपी भी स्टार्ट कर सकते हो।
इसके बाद का जो हमारा फंड है वो है H D F C mutual fund का H D F C short term debt fund. इस फंड ने एक साल के अंदर 7.40 परसेंट का रिटर्न दिया है। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर 0.40 परसेंट का है, एग्जिट लोड यहाँ पर नील है और मिनिमम यहाँ पर बहुत ही कम अमाउंट पे आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। मात्र हंड्रेड रुपीज़ से आप एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो और मात्र हंड्रेड रुपीज़ से आप लमसम इन्वेस्टमेंट भी स्टार्ट कर सकते हो। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप अपना इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद का जो फंड है वो है Aditya Birla Sun Life short term debt fund. तो इस फंड ने एक साल के अंदर 7.3 परसेंट का रिटर्न दिया है। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर 0.39 का है और यहाँ पर एग्जिट लोड नील है। मिनिमम एसआईपी आप थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट कर सकते हो और लमसम अमाउंट आप थाउजेंड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। तो इस फंड के अंदर भी आप इन्वेस्टमेंट के बारे में कंसिडर कर सकते हो। इसके बाद का जो हमारा फंड है इसमें सबसे ज़्यादा एयूएम अभी के समय में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया गया है। एयूएम का मतलब है एसेट अंडर मैनेजमेंट। तो सबसे ज़्यादा अगर एयूएम किसी का है तो यहाँ पर SBI short term debt fund का है। तो इस फंड ने एक साल के अंदर 6.92 परसेंट का रिटर्न दिया है। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर 0.34 परसेंट का है। एग्जिट लोड यहाँ पर नील है और मिनिमम एसआईपी का जो अमाउंट है वो थाउजेंड रुपीज़ का है और लमसम अमाउंट है यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। तो इस फंड के अंदर भी आप इन्वेस्टमेंट के बारे में कंसिडर कर सकते हो। अब ये जितने भी फंड्स मैं आपको बता रहा हूँ वो सारे के सारे जो फंड्स हैं वो बहुत ही सेफ कैटेगरी के अंदर आते हैं। आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बाद ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने जाते हो, एक दिन, दो दिन, वन वीक, वन मंथ या फिर तीन चार महीना, उससे ज़्यादा इस ऐसे फंड्स के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप रिटायर्ड पर्सन हो तो आप इस फंड के अंदर, ऐसे फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो। जो ये लास्ट फंड है हमारा वो है Tata short term bond fund. इसने एक साल के अंदर 6.94 परसेंट का रिटर्न दिया है। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पर 0.36 परसेंट का है। एग्जिट लोड यहाँ पर नील है और साथ में अगर हम यहाँ पर एसआईपी का अमाउंट देखें तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ आप अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो और मिनिमम जो लमसम अमाउंट है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है। तो आप यहाँ पर कोई भी फंड सिलेक्ट करके आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। जो भी फंड्स है सारे के सारे फंड्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां से अपना इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आपको कौन से फंड के ऊपर रिव्यू चाहिए आप हमें कमेंट करके बता सकते हो, तो उसका रिव्यू हम जितना हो सके उतना जल्दी बना देंगे। Thanks for watching.